एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है एनसीईआरटी बेस्ड साइंस 30 MCQ का टेस्ट नंबर 2। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये मैं आपको डिटेल में एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूँ, NCERT SCIENCE, जिसका सेट नंबर 42 आज सुबह आया था। I hope कि आप सब देखे होंगे। अगर वो वाला वीडियो फॉलो नहीं करते हैं तो उसको जरूर देखें, जब वो आप पढ़ लेंगे उसी के आधार पे इसका टेस्ट का आयोजन किया गया है, जिसमें चार ऑप्शन लिया जाता है, यानी MCQ फॉर्म में रहता है, जिससे आपकी एग्जाम जो होगी तो MCQ फॉर्म में होगा। तो अभी से आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट वहां पे होगा। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से ज्वाइन कर लें और फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ पा सकते हैं। चलिए पहला प्रश्न, मान लेते हैं किसी व्यक्ति का धरती पर भार 120 केजी है तो चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 25 केजी, दूसरा 28 केजी, तीसरा है 20 केजी और चौथा है 120 केजी। अटेम्प्ट करेंगे पहला नंबर क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन है, ये सब मैं पढ़ा चुका हूं। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर 20 केजी, यानी जितना आपका धरती पे वेट है, मान लेते हैं आपका वेट 120 है तो उसको गुना कर दीजिए वन बाई सिक्स से, तो सिक्स से जब आप भाग करेंगे 120 को तो 20 केजी आ जाएगा। ठीक है, यानी आपका जितना वेट है उसको वन बाई सिक्स से अगर आप गुना करेंगे तो जितना आएगा आंसर वो चंद्रमा पे आपका वेट होगा। चलिए दूसरा है, आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, इसका क्या कारण है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर प्रकाश का अपवर्तन, दूसरा है प्रकाश का परावर्तन, तीसरा है प्रकाश का व्यतिकरण और चौथा है प्रकाश का परिकिरणन। अटेम्प्ट करेंगे दूसरा नंबर प्रश्न, तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 प्रकाश का परिकिरणन। इसमें 10 क्वेश्चन ईच सब्जेक्ट से रहता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से। ठीक है, तीसरा है प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर एक दीर्घवृत्ताकार कक्षा में घूमता है तथा सूर्य इसके फोकस पर स्थित होता है, यह किस नियम पर आधारित है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर केपलर का द्वितीय ग्रह नियम, दूसरा है केपलर का प्रथम ग्रह नियम, तीसरा है केपलर का तृतीय ग्रह नियम और चौथा है न्यूटन का तीसरा ग्रह गति नियम। अटेम्प्ट करेंगे तीसरा नंबर प्रश्न, तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर केपलर का प्रथम ग्रह नियम। फोर है माइक्रोवेव ओवन में भोजन पकाने में किस तरंग का उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर माइक्रो तरंगे या सूक्ष्म तरंगे, दूसरा अवरक्त तरंगे, तीसरा है नाभिकीय तरंगे, चौथा इनमें से सभी। तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर माइक्रो तरंगे या सूक्ष्म तरंगे। क्वेश्चन नंबर 5, किस कारण से लालटेन में मिट्टी का तेल ऊपर की ओर चढ़ जाता है और आप आसानी से आग जला सकते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर गुरुत्वाकर्षण, दूसरा है प्रबलता, तीसरा है केशिकत्व और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो 5 का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर केशिकत्व। 6 है पतली सुई किस कारण से पानी में तैरती है? पहला हो गया क्वथनांक अधिक होने के कारण, दूसरा है पृष्ठ तनाव के कारण, तीसरा आसंजक बल के कारण और चौथा इनमें से कोई नहीं। अटेम्प्ट करेंगे 6 नंबर क्वेश्चन, तो 6 का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर पृष्ठ तनाव के कारण। चलिए next question, question number 7, hydrogen bomb किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर नाभिकीय संलयन, दूसरा है नाभिकीय विखंडन, तीसरा आसंजक बल और चौथा है 1 और 2 दोनों।
तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर नाभिकीय विखंडन। एट है ब्लैक बोर्ड व चौक के कणों के बीच किस कारण से लिखना संभव हो पाता है? यानी आप ब्लैक बोर्ड पर जो चौक से लिखते हैं तो चौक से उग जाता है अक्षर, वो किस कारण से होता है ये आपको बताना है। आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ससंजक बल, दूसरा है असंजक बल, तीसरा है गुरुत्वाकर्षण बल और चौथा है अभिकेंद्र बल। तो एट का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर आसंजक बल। Question number nine, hydraulic brake किस नियम पर कार्य करता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पास्कल का नियम, दूसरा आर्किमिडीज का सिद्धांत, तीसरा आइंस्टीन का नियम और चौथा इनमें से कोई नहीं। हाइड्रोलिक ब्रेक हो या हाइड्रोलिक लिफ्ट हो या किस नियम पे काम करता है ये आपको बताना है। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर पास्कल का नियम। दस है पैराबैंगनी तरंगे का प्रयोग निम्नलिखित में से किसमें नहीं करते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जीवाणुओं को नष्ट करने में, दूसरा है खनिज के प्रति दर्श की जांच करने में, तीसरा अणुओं की संरचना ज्ञात करने में और चौथा है रडार में। तो दस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर रडार में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आलू के चिप्स प्लास्टिक के थैले में किस वातावरण में संकुचित किए जाते हैं? आप देखे होंगे लेस का पैकेट वो फुला नजर आता है, तो वो किस कारण से होता है, उसमें कौन सा हवा भरा होता है? तो आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ऑक्सीजन वातावरण, दूसरा नाइट्रोजन वातावरण, तीसरा हाइड्रोजन वातावरण और चौथा है हीलियम वातावरण। अटेम्प्ट करेंगे तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर नाइट्रोजन वातावरण। ट्वेल्व है भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर हीरा, दूसरा है ग्रेफाइट, तीसरा है नमक और चौथा है तांबा। तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर ग्रेफाइट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सिंदूर किसका अयस्क है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर चांदी, दूसरा है मरकरी, तीसरा है बॉक्साइट और चौथा है आयरन। तो तेरह का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर मरकरी। फोर्टीन है पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ठोस, दूसरा है द्रव, तीसरा है गैस और चौथा है प्लाज्मा। तो फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर प्लाज्मा। अगर आपको केमिस्ट्री सीरियल वाइज पढ़ना है तो एनसीईआरटी सेट थर्टी फाइव से आप देख सकते हैं। थर्टी फाइव से लेकर के फोर्टी टू तक अभी लगातार केमिस्ट्री ही पढ़ाया गया है, तो आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में कौन प्लाज्मा के अवस्था का उदाहरण नहीं है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तड़ित चालक या बिजली का चमकना, दूसरा है सूर्य में पदार्थ की अवस्था, तीसरा है सौर पवन और चौथा है बांस। इसमें आपको बताना है कौन प्लाज्मा की अवस्था का उदाहरण नहीं है। तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बांस। सिक्सटीन है ग्यारह तत्व गैस में कौन सा दो रंगीन गैस है यानी जिसमें कलर है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर हाइड्रोजन और हीलियम, दूसरा है ऑक्सीजन और नियॉन, तीसरा है फ्लोरीन और क्लोरीन, चौथा है क्रिप्टन और जेनॉन। तो सिक्सटीन का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर फ्लोरीन और क्लोरीन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सत्रहवां प्रश्न, कमरे के ताप पर पाई जाने वाली धातु द्रव का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मरकरी, दूसरा है सोडियम, तीसरा है मैग्नीशियम और चौथा है नियॉन। तो सत्रह का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर मरकरी। अठारह है कमरे के ताप पर पाए जाने वाला द्रव और धातु का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर गैलियम, दूसरा है ब्रोमीन, तीसरा है हीलियम और चौथा है इनमें से कोई नहीं।
तो 18 का सही आंसर हो जाएगा दूसरा number bromine. Bromine is the right answer. ये दोनों क्वेश्चन लगभग एग्जाम में 10 बार आ चुके हैं, ठीक है। उन्हीं से कांच किसका बना होता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कैल्शियम क्लोराइड, दूसरा है मैग्नीशियम क्लोराइड, तीसरा है सोडियम कैल्शियम सिलिकेट और चौथा है जिंक सल्फेट। कांच मतलब गिलास होता है, शीशा का गिलास। तो 19 का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर सोडियम कैल्शियम सिलिकेट। 20 है निम्नलिखित में सयान द्रव के कौन उदाहरण है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर दूध, दूसरा है पानी, तीसरा है शहद और चौथा है गन्ना का रस। तो 20 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर शहद। सयान का मतलब होता है गाढ़ापन, तो शहद सबसे गाढ़ा है इसलिए इसके उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 21, इक्कीसवां प्रश्न, ऊंट अपने कुबड़ का उपयोग किस काम के लिए करता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर प्रोटीन के संग्रह के लिए, दूसरा है पानी के संग्रह के लिए, तीसरा है वसा के संग्रह के लिए, चौथा है कार्बोहाइड्रेट के संग्रह के लिए। अटेम्प्ट करेंगे इक्कीसवां प्रश्न। तो 21 का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर वसा के संग्रह के लिए। 22 है नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है यानी लगाया जाता है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कॉर्निया, दूसरा है पूरा आंख, तीसरा है रेटिना और चौथा है इनमें से सभी। तो 22 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर कॉर्निया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, किस कोशिका को आत्महत्या की थैली कर, कहते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर लाइसोसोम, दूसरा है राइबोसोम, तीसरा है गाल्जी उपकरण, चौथा है माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका की आत्मघाती थैली या आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है बताइए आप। तो 23 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर लाइसोसोम। 24 है विद्युत मोटर जो विद्युत चुंबकीय प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करता है यह किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, दूसरा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तीसरा है ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो 24 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, कौन संवाहक ऊतक के जो पत्तियों में निर्मित भोजन को पौधे के अन्य भागों तक पहुंचाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जाइलम, दूसरा है फ्लोएम, तीसरा है पृष्ठ तनाव और चौथा है एक और दो दोनों। तो 25 का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर फ्लोएम। 26 है मकड़ी एवं बिच्छू किससे सांस लेती है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर त्वचा, दूसरा है श्वसन नाल, तीसरा है मुख गुहिका और चौथा है पुष्प फेफड़े। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 पुष्प फेफड़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, इंसुलिन वैसोप्रेसिन यह क्या है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कार्बोहाइड्रेट, दूसरा है वसा, तीसरा है प्रोटीन और चौथा इनमें से सभी। तो 27 का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर प्रोटीन। 28 है निम्नलिखित में कौन सा विटामिन वसा में घुलने वाला है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर विटामिन ए और डी, दूसरा है विटामिन ई और के, तीसरा है विटामिन बी और सी और चौथा है एक और दो दोनों।
तो 28 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, एक और दो दोनों। बी और सी जो विटामिन है ये जल में घुलता है, ठीक है। चलिए टेस्ट टू का आखिरी दो क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 29, दूध से दही बनना यह किस परिवर्तन को दर्शाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर भौतिक परिवर्तन, दूसरा है रासायनिक परिवर्तन, तीसरा है एक और दो दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो उनतीस का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर रासायनिक परिवर्तन। तीस है किसान किस विधि का उपयोग करके हल्के भूसे को भारी अनाज से अलग करता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर निष्पादन, दूसरा आसवन, तीसरा प्रभाजी आसवन और चौथा है रवाकरण। तो तीस का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर निष्पादन। तो ये NCERT based science test two का तीस क्वेश्चन था। आई होप कि आप सबको अच्छा मार्क्स आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो आप एनसीईआरटी डिटेल में देख सकते हैं। एनसीईआरटी सेट 42 तक पढ़ाया गया है, कल 43 मॉर्निंग में आपको मिल जाएगा। इसलिए डेली आप एनसीईआरटी विज्ञान करें, क्योंकि हर एक एग्जाम में लगभग 30 से 35 क्वेश्चन आपका साइंस कराता है, तो वेटेज काफी ज्यादा है, आपके रिजल्ट आने में साइंस अहम भूमिका निभाएगी। इसलिए आपको साइंस अच्छे ढंग से पेपर तैयार करके देना चाहिए और याद करना चाहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो ये वाला पसंद है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब और एक लाइक कर लेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।